हेलो दोस्तों, क्या हाल है आपके। मेरा नाम है प्रमोद। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Vivo V twenty three में नए सॉफ्टवेयर अपडेट के बारे में, क्योंकि यहाँ पे वीवो ने आपके Vivo V twenty three में मई मंथ का जो अपडेट होता है ना उसको रिलीज़ कर दिया है। तो दोस्तों अगर आप भी यूज़ करते हैं Vivo V twenty three तो फटाफट एक बार सिस्टम अपडेट में जाके चेक करिए। हो सकता है दोस्तों कि आपको ये अपडेट मिल गया होगा, अगर नहीं मिला है तो तीन से चार दिनों के अंदर इसका स्टेबल अपडेट आपके अपडेट लॉग में शो हो जाएगा, तो जाके आप अपने Vivo V twenty three को इस अपडेट में अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज इस वीडियो में ना इसी बारे में बात करेंगे कि आपके Vivo V twenty three में जो नया सॉफ्टवेयर अपडेट जारी किया गया है ना उसकी साइज़ क्या है, वर्जन क्या है और क्या कुछ इस अपडेट में देखने को मिला है। हाँ दोस्तों, इस अपडेट में हो सकता है कि कुछ आपको फीचर्स देखने को मिले, उनके बारे में भी हम बात करेंगे। तो बने रहिएगा दोस्तों वीडियो के एंड तक। वीडियो अच्छी लगे तो यार लाइक करना, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए देखते हैं कि आपके Vivo V twenty three में क्या नया सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिला है। से पहले ये अमरनाथ भाई हैं, इन्होंने ये इन्फॉर्मेशन शेयर किया, तो चलिए देखते हैं क्या इन्होंने इन्फॉर्मेशन शेयर। और बात करें दोस्तों Vivo V twenty three में नए सॉफ्टवेयर अपडेट की, तो जो अपडेट जारी किया गया है ना आपके Vivo V twenty three में ना, उसका वर्जन है thirteen dot one fifteen dot thirteen W thirty और साइज़ की बात करें तो आप देख सकते हैं two hundred fifty one M B के आसपास की साइज़ है। और क्या कुछ इस अपडेट में देखने को मिला है तो मैं कहूँगा दोस्तों यहाँ पे वीवो ने आपके फ़ोन में सिक्योरिटी पैच के साथ जो भी थोड़ा बहुत फाइव जी नेटवर्क की इशू आ रही थी ना उसको यहाँ पे फिक्स करने की बात की गई है। बात करें दोस्तों अपडेट लॉग की, तो सबसे पहले सिस्टम में आपके फ़ोन के सिक्योरिटी पैच को अपडेट किया गया है जो कि मई दो हज़ार तेईस का है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि आज के डेट में अब वीवो अपने फ़ोनों में रेगुलर सिक्योरिटी पैच का अपडेट दे रहा है। बात करें दोस्तों नेटवर्क की, तो एक तरह से नेटवर्क कनेक्टिविटी को और यहाँ पे ऑप्टिमाइज़ किया गया है। आप देख सकते हैं optimize network adaptability and stability. बात करें दोस्तों ऐप की ना, तो कुछ Vivo V twenty three के यूजर्स जो हैं उनको ये इशू देखने को मिली थी कि जब भी कोई थर्ड पार्टी ऐप के द्वारा कोई ऑडियो वो प्ले करते थे ना तो आउटपुट वो नहीं आता था, तो उसको भी यहाँ पे फिक्स करने की बात की गई। आप देख सकते हैं the issue where the speaker occasionally does not output audio sound when using some third party apps. तो ये रहा दोस्तों अपडेट लॉग की बात, लेकिन यहाँ पे कहीं मेंशन तो नहीं किया गया कि आपके फ़ोन में किसी तरह का कोई एडिशनल फीचर दिया गया होगा। लेकिन मैं बता दूं दोस्तों कि यहाँ पे अगर आप होम स्क्रीन सेटिंग में जाएंगे ना तो एक अलग से स्लाइडिंग इफेक्ट का एक ऑप्शन दे दिया गया है। यहाँ पे जो स्लाइडिंग इफेक्ट होता है ना उसको यहाँ पे ऐड कर दिया गया है। हालांकि ये जो फीचर है ना, पिछला जो अपडेट आया था Vivo V twenty three में ना, उसमें बहुत सारे यूजर्स को मिला था, कुछ लोगों को नहीं मिला था ना, तो इस अपडेट के बाद ये फीचर उनके Vivo V twenty three में अवेलेबल हो चुका होगा। और और बात करें दोस्तों नेक्स्ट चेंजेस की, तो बहुत ज़्यादा चांस है कि इस अपडेट के बाद आपके Vivo V twenty three में जो ऐप स्टोर होता है ना उसको भी अपडेट कर दिया गया होगा, जिसका वर्जन अब आपको देखने को मिलेगा वो है eight dot zero one dot two. और ये भी बहुत ज़्यादा चांस है कि इस अपडेट के बाद आपके फ़ोन में यहाँ से अलग से एक आपको always on display का सेक्शन देखने को मिल सकता है। मैं इसमें कंफर्म नहीं हूँ क्योंकि बहुत सारे अपडेट आए हैं जिनमें ये अभी फ़िलहाल फीचर इनेबल नहीं किया गया है, लेकिन वीवो के we series में ये फीचर इनेबल किया गया है।
अगर आपको ये अपडेट मिला होगा तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये फीचर आपके Vivo V twenty three में मिला है कि नहीं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करिए। धन्यवाद।